अच्छ हम बाद करने जार है से तो बहीं उन्होंने किड़्ती चकर शोरे चकर सैना मेडल बिशिष्ट सेवा मैडल यासे अनेकों अवार्ड इंडिण आर्मी में जीते तो वहीं इस वक्त वो ब्रिगेडियर थे और बताया जा रहा है कि उनकी प्रमोशन ना होने की बज़ा से वो अभी रिटाइड होने बाले हैं पूरे शत्रीय समाज को अंदेखा किया जा रहा है तो वहिंग जब से जनरल बिके सिंग और बिपिर रावर सिंग जी की डात हुई है तो उसके बाद BJP RSS 11 शत्रिये इंडियन आर्मी में जनल बना रही है जो की सरा सर शत्रिय समाज का अपमान है यह अपमान कैसे है क्योंकि निए इंडियन आर्मी में 5 रेजीमेंटें ऐसी है जिसमें सबसे ज्यादा शत्री है ओर शत्री है उनके नाम से बढ़ी है उसमें भी जाधा त्री बड़ी आर्मी में सबसे ज्यादा संक्या है किसी की दो शत्री ब्रादरी की है लेकिन उन पर गैर शत्रियों को थोंपा जा रहा है तो आप जिससे देख लीजिए कि जब जनरल बीके सिंग जब बीपन रावत थे तो तब कितना अश्या चल रहा था और बरतमान में कितने हमले हो रहे हैं तो उन सब पर भी जाँ चोनी चाहिए जनरल बीपन सिंग रावत जी की जो मृत्य हुई थी उस पर भी सवाल उड़ता है कि क्या वो शत्रिय समाज को अंदेखा करवाने के लिए की थी और अब सोरभ सिंग चिकाबद जो आगे जाकर जनरल बनने वाले थे उनकी रिटायर्मेंट करके ये शत्रिय समाज को पूरी तरह से अंदेखा करने का काम इस शत्रिय ब्रोधी सरकार ने किया है चाते हैं कि हम आगे भी ऐसे सिर्फ अपनी कोम के लिवाज उठाते रहें जो कि मेरे लिए सबसे पहले अपनी कोम तो आप हमें नीचे दिये से के और कोड़ से स्क्रीन शार्ट लेकर जिस भी बाई से जितना होता है बीस पिचा इस माज पर आगे भी वीडियो बनाते रहें ऐसे इतिहास को लेकर